नमस्कार दोस्तों, omkar chaudhary show में आपका स्वागत है। आप जानते हैं पिछले काफ़ी समय से और इधर तो काफ़ी तीव्रता के साथ हम लोग ये देख रहे हैं कि bollywood की जो भी फिल्में आ रही हैं और ख़ास तौर से अगर हम द कश्मीर फाइल्स को अलग कर दें या जो दक्षिण की अभी आई थी कार्तिकेय टू, वो पैन इंडिया के तहत थी, इन दो फिल्मों को छोड़ दें तो अधिकांश फिल्में बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह पड़ी हैं। और इसकी वजहें तो बहुत सारी मानी जा रही हैं और बताई जा रही हैं, जिसकी जैसी सोच है और जो जिस तरीके से इन चीज़ों को इंटरप्रेट करना चाहता है उस तरीके से कर रहा है। कोई कह रहा है कि कंटेंट में जान नहीं है, घिसी-पिटी कहानियां हैं, वही वही रिपीट हो रही हैं। ये भी कहा जा रहा है कि अभिनय में कोई नवीनता नहीं है। तमाम तरह के एक्सक्यूज़ दिए जा रहे हैं। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि इधर bollywood बायकॉट का जो अभियान चल रहा है ये बहुत तेज गति पकड़ चुका है और लोगों ने जैसे ठान लिया है कि जब तक ये bollywood सुधर नहीं जाएगा, जब तक ये हिंदू देवी देवताओं का अपमान करना बंद नहीं करेगा, उनका उपहास उड़ाना बंद नहीं करेगा, और जब तक ये विदेशों में बैठे हुए कुछ लोगों के एजेंडे को नहीं छोड़ेगा, तब तक हम इनको भी नहीं छोड़ेंगे। मैसेज बड़ा स्पष्ट सा है, लेकिन ये लोग समझ क्यों नहीं रहे हैं या समझ करके भी जानबूझ करके इस तरह की हरकतों पर आमादा हैं। क्योंकि अभी लाल सिंह चड्ढा का जो हश्र है वो हमने देखा है। सम्राट पृथ्वीराज चौहान हो, शमशेरा हो, लाइगर ही क्यों ना हो जो धर्मा प्रोडक्शन का था, दोबारा का तो जिक्र ही क्या करें, वो तो एक नॉन सीरियस से आदमी ने बनाई है। रक्षाबंधन अक्षय कुमार की, ये सब पिटी हैं। और लाल सिंह चड्ढा में फिर कुछ उसी तरह की चीज़ें डाल दी गई जिन चीज़ों को लेकर के लोग आमिर खान से नाराज हैं। तो क्या हश्र हुआ है उस फिल्म का, वो हमारे सामने है।
और ले दे करके अब पूरे bollywood की जो निगाहें हैं और उम्मीदें हैं वो ब्रह्मास्त्र पर टिकी हैं या विक्रम वेधा पर टिकी हुई हैं। एक फिल्म 9 सितंबर को रिलीज होने जा रही है, एक 30 सितंबर को रिलीज होने जा रही है। और ये तक कहा जा रहा है कि अगर ये दो मेगा बजट वाली फिल्में भी पिट गई और boycottbollywood कामयाब हो गया तो फिर जो फिल्म इंडस्ट्री है इसके जो ये बेशर्म लोग हैं इनको सुधरना पड़ेगा या फिर आउट होना पड़ेगा। आज मेरे साथ एक ऐसा चेहरा जुड़ रहा है मुंबई से जो अपनी बेबाक समीक्षाओं के लिए जाना जाता है और उनके लाखों सब्सक्राइबर हैं उनके चैनल के, और मैं खुद भी पिछले दिनों से उनको फॉलो कर रहा हूं और मुझे उनका जो तरीका है, जो बेबाकी है, वो पसंद आती है। Pratik Borade मेरे साथ जुड़ रहे हैं। प्रतीक जी, बहुत स्वागत है, नमस्कार।
धन्यवाद सर, धन्यवाद सर मुझे बुलाने के लिए।
बहुत स्वागत है आपका, बहुत अभिनंदन है।
धन्यवाद सर।
प्रतीक जी, प्रतीक जी, मैंने तो कभी नहीं देखा, मुझे याद भी नहीं आ रहा है कि मुंबई में रहते हुए कभी करण जौहर ने किसी के पैर छुए हों।
हम्म।
ये कैसे अचानक इस तरह के बदलाव हो गए हैं कि हैदराबाद पहुंचते हैं, दक्षिण पहुंचते हैं तो उनके मंच पर राजा मौली भी दिखाई देते हैं, जूनियर एनटीआर भी दिखाई देते हैं, और नागार्जुन तो खैर ब्रह्मास्त्र में एक भूमिका भी निभा रहे हैं, वो भी हैं, पर नागार्जुन के पैर छू लेना क्या भारतीय संस्कारों का कोई मैसेज देना चाहते हैं दर्शकों को, या इसके पीछे हताशा है, निराशा है, अनसिक्योरिटी है, क्या महसूस करते हैं आप?
देखिए, भारतीय संस्कृति का सम्मान तो मुझे इसके पीछे बिल्कुल भी कोई दिखाई नहीं देता। और इसके पीछे पूरी तरीके से आज जो लोगों ने एक प्रकार से बहुत ही शांतिपूर्ण जन आंदोलन में, मैं तो इसे कहता हूँ, बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से लोगों ने bollywood के विरुद्ध इस जन आंदोलन की जो शुरुआत की है, जो चल रहा है, उसका डर ही केवल इसके पीछे मैं कहूँगा। और जो आपने कहा हताशा, निराशा, बहुत सारी बातें हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि bollywood अभी भी अपनी मानसिकता को बदलने के चक्कर, बदलने की वो सोच भी रहा है। इतना ये विरोध कोई अभी से नहीं हो रहा, पिछले लगभग, अ, दो ढाई वर्षों से हम देख रहे हैं कि ये बहुत तेजी से bollywood का विरोध हो रहा है, लोग खुलकर सोशल मीडिया पर, अ, रिएक्ट कर रहे हैं, पर फिर भी कोई बदलाव मुझे पिछले दो वर्षों में दिखाई नहीं दिया। अगर उनको बदलना होता तो दो वर्षों में वे चेंज हो जाते, बदल जाते, पर ऐसा कोई चेंज अभी तक तो दिखाई नहीं दिया। अभी हाल ही के समय में आया हुआ भी अगर कई सारा आप, अ, ढेर सारा कंटेंट उठाकर देखेंगे, चाहे वो थिएटर में रिलीज हुआ हो या फिर ओटीटी पर आया हुआ हो, तो इंडस्ट्री की मानसिकता में मुझे तो कम से कम कोई बदलाव नहीं दिखाई देता। और भारतीय संस्कृति के सम्मान की बात तो मुझे इसमें बिल्कुल भी नहीं दिखाई देती, जो वो पाँव छू रहे हैं फैंस के या फिर नागार्जुना जी के, तो, आ, अगर आप करण जौहर की बात करें तो उनका शो देख लीजिए अ, कॉफ़ी विद करण, उसमें भी जिस प्रकार की बातें कर रहे हैं, जिस प्रकार की वो मतलब जिनका कोई सर-पैर ही नहीं होता, ऐसी चर्चा वहाँ पर जो हो रही है, तो भारतीय संस्कृति तो कहीं पर भी नहीं है वहाँ पर।
बिल्कुल।
अगर उन्हें सच में लगता है कि भाई लोग हमारी लाइफ़स्टाइल को लेकर या हम जिस प्रकार से अ, जो भी वो रूट्स से पूरी तरीके टूट टू पूरी तरीके से टूट चुके हैं, लोगों से कनेक्ट हो चुके हैं, ह्यूमन इमोशंस को ही वो समझ नहीं पा रहे, सामान्य से लोगों को वो भारत के लोगों को वो समझ ही नहीं पा रहे हैं। इतना सब लोग बोल रहे हैं, फिर भी अगर वो उसी प्रकार की वो अपना एरोगेंस या अपना जो एक एलिट मानसिकता, उसको ही वो ज़ोर-शोर से खुलकर प्रमोट कर रहे हैं अभी भी। तो इसमें भारतीय संस्कृति का सम्मान वगैरह तो मुझे कहीं पर भी दिखाई नहीं देता। अभी भी वो अपने उसी ला ला लैंड में है और वो उससे बाहर नहीं निकलना चाहते। और ये जो ब्रह्मास्त्र जैसी फ़िल्म भी है, मुझे तो बस यही लगता है कि एक अ, जो एक जनभावना है, उसको अनुसार बस हिंदुओं की भावनाओं को एक प्रकार से मुझे तो एक्सप्लॉइट करना लगता है। क्योंकि शुरुआत तो एक अ, रूमी जो एक इस्लामिक लिटरेचर के राइटर या जो भी है, उनसे इंस्पायर्ड होकर इसकी शुरुआत हुई थी। फिर अचा फ़िल्म भी उस समय नाम ड्रैगन रखा जाने वाला था। फिर अचानक से पता नहीं वो फ़िल्म का नाम ब्रह्मास्त्र हो गया, कैसे हुआ, क्या हुआ, क्या प्रोसीजर थी, वो सब वे ही जाने। पर हाँ, ये तो बस लोग आज जो अ, एक तो लोगों की भावनाओं में जो एक परिवर्तन हमें दिख रहा है, लोग अपने कल्चर को जो देखना चाह रहे हैं, इसी कारण से ये बस अपने आप को बाहर से बदला हुआ दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, ऐसा मुझे लगता है। पर अंदर से जो एक बदलाव दिखना चाहिए देखिए बद हर किसी को बदलने का अधिकार है, ऐसा नहीं कि पहले कोई गलत था और अभी वो बदल नहीं सकता, ऐसी बात नहीं है। पर वो हृदय से परिवर्तन हमें देखने को नहीं मिलता। और ब्रह्मास्त्र का जो भी मैंने अभी तक प्रमोशनल कंटेंट देखा है, वो एक जो टच होता है ना भारतीय, वो मैंने तो मुझे तो कम से कम नहीं दिखाई दे रहा। मैंने ये कई बार बोला है कि जो गुरु नाम का कैरेक्टर है, उसको भी आप देखिए किस प्रकार से उन्होंने दिखाया है। अमिताभ बच्चन वो गुरु कह रहे हैं वो कैरेक्टर को। उसके शरीर पर तक आप एक सामान्य सा टीका तक नहीं देख सकते, बाकी सब तो छोड़ दीजिए। उनको भगा भगवा वस्त्र में दिखाना या चोटी दिखाना या और भी रुद्राक्ष की माला वगैरह जो वो वो बाकी सिंबल्स छोड़ दीजिए, सामान्य सा टीका तक हमें वो वहाँ पर दिखाई नहीं देता। पर जब विलन इनको दिखाना होता है किसी फ़िल्म में, कोई नेगेटिव कैरेक्टर दिखाना होता है या किसी कैरेक्टर का मज़ाक उड़ाना होता है, तब सारे सिंबल्स याद आ जाते हैं, तब सब कुछ उनको याद आ जाता है। तो ये bollywood बदलने की मानसिकता में तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा।
अच्छा, आप इधर फ़ॉलो कर रहे हैं ऑनलाइन एडवांस बुकिंग की। मैंने आपके चैनल के 1-2 वीडियो इधर देखे हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
क्या आप अंदाज़ा लगा रहे हैं ब्रह्मास्त्र को लेकर के, क्या वैसा ही ट्रेंड है जैसा लाल सिंह चड्ढा को लेकर के किया गया था कि कुछ सीटें जो है बुक दिखा दीजिए, उसका जो हर्जा खर्चा होगा वो एग्जीबिटर्स को दे देंगे, कुछ वैसा ही रवैया है क्या इस फ़िल्म को लेकर के भी?
अ, अभी तो मतलब कुछ कह नहीं सकते। बुकिंग अभी एडवांस बुकिंग कल तक, अभी मैंने लेटेस्ट चेक नहीं किया कितनी हुई है, कल तक पता चल रहा था कि जो ब्लॉक सीट्स है उनको छोड़कर एक करोड़ अट्ठासी लाख की ग्रॉस एडवांस बुकिंग हुई है, ग्रॉस, नेट नहीं ग्रॉस हुई है। तो कोई खास ऐसा बहुत क्रेज वगैरह तो नहीं दिखाई दे रहा। अभी भी मैंने बुक माई शो पर जाकर चेक किया था थोड़ी देर पहले, तो ऐसे कोई बहुत सारे शोज फास्ट फीलिंग दिख रहे हो। एक केवल वो जो कुछ स्क्रीनशॉट वगैरह सोशल मीडिया पर हमें दिख रहे हैं, वो हैदराबाद के हिंदी शोज के कुछ वो स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं कि भाई सब कुछ ये आ, आ, क्या ऑरेंज हो गए सबके सब फास्ट फीलिंग शोज हैं, वो हैदराबाद के कुछ हिंदी शोज के स्क्रीनशॉट दिखाए जा रहे हैं। तो बाकी आप लगभग जितनी भी बड़ी बड़ी सिटीज है, कोई भी बुक माई शो पर जाकर चेक कर सकता है। मैंने भी देखा तो ऐसे कोई बहुत क्रेज ऑडियंस के बीच में वो नहीं दिखाई दे रहा। और रही बात मल्टीप्लेक्स चेन्स के साथ मिलकर टिकट सीट्स को ब्लॉक करने की या बुक करने की, तो अभी पता नहीं, मतलब इस पर मैं तो अभी कुछ <laughs> कहना नहीं चाहूंगा क्योंकि अंदर के बारे में हमें तो कुछ पता नहीं वो क्या कैसे कर सकते हैं, या बुक ज़्यादा पहले दिन का कलेक्शन ज़्यादा दिखाने के लिए वो कुछ करते हैं या नहीं करते हैं, उस पर तो मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा।
मैं ये भी जानना चाहूँगा कि अगर ब्रह्मास्त्र भी, जिस पर बताते हैं कि 415 करोड़ रुपया खर्च आया है, लागत आई है, अगर ये भी लाल सिंह चड्ढा की राह पर ही चली गई तो ये कितना बड़ा झटका होगा। अभी लाइगर पिटी है, धर्मा प्रोडक्शन की ही थी और दक्षिण के एक चेहरे को विजय देवरकोंडा को लेकर के बनाई गई थी। अभी इसमें तो सारे ही मसाले भर दिए गए हैं, अमिताभ बच्चन भी हैं, रणबीर कपूर भी हैं, आलिया भट्ट भी हैं, शाहरुख खान का भी कैमियो रोल है, नागा अर्जुन को ले आए दक्षिण से। एक तो ये दक्षिण से लाने की जो ये इधर प्रवृत्ति हम देख रहे हैं, इसके पीछे की मानसिकता क्या है? क्या इसलिए कि बाहुबली चल गई, आर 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 चल गई, कुछ और फिल्में चली हैं, पहले तो बहुत ही नेगलेक्ट करते थे इसको दक्षिण की फिल्मों को, लेकिन इधर अचानक से सीरियसली लेना शुरू किया है। दूसरे जो मूल सवाल मेरा है कि अगर ये भी लाल सिंह चड्ढा की राह पर चली तो ये कितना बड़ा झटका, कितना बड़ा सेटबैक होगा धर्मा प्रोडक्शन के लिए भी और फिल्म इंडस्ट्री के लिए भी।
देखिए, ये तो मतलब इतना बड़ा bollywood के लिए एक इतना बहुत बड़ा शॉक होगा, झटका होगा, अगर ब्रह्मास्त्र को वो चाहते हैं वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिला तो। और जो बजट की भी बात बताई जा रही है 415 करोड़ आपने बोला, पता नहीं मुझे तो फिल्म के जितना मैंने अभी तक देखा है प्रोमोज वगैरह, 415 करोड़ जैसा उसमें कुछ भी नहीं लग रहा। वो सिंपल से लेजर लाइट शो जैसा कुछ लग रहे हैं, <laughs> उसमें कुछ बहुत एक्सेप्शनल उन्होंने किया हो वो भी नहीं दिख रहा। इवन बाहुबली का बजट अगर आप देखेंगे दोनों फिल्मों का, वो भी इसके आसपास का ही बजट है, इससे भी कम था मेरे ख्याल से बजट। उसमें उन्होंने कितने भव्य सेट्स और क्या-क्या नहीं दिखाया था, आ, पर वैसा तो इसमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। जो कुछ अब वीएफएक्स के नाम पर दिख रहा है वो तो लेजर लाइट शो दिख रहा है, उसके अलावा तो कुछ भी नहीं है। और सेटबैक तो होगा, बहुत बड़ा झटका होगा bollywood के लिए।
पर इससे एक बात और bollywood को सीखने की आवश्यकता है। नहीं, अगर bollywood को सीखना होता तो वो बहुत पहले ही सीख चुके होते, जो लगातार उनकी फ़िल्में फ्लॉप होती जा रही है। अब तक उनको सीख जाना चाहिए था, संभल जाना चाहिए था। ब्रह्मास्त्र में भी जो उन्होंने कुछ कैरेक्टर के नाम बदले हैं, या पहले ड्रैगन था उसका उन्होंने अभी ब्रह्मास्त्र कर दिया है, पर फिर भी जो एक स्टडी हमें दिखनी चाहिए फ़िल्म में, वो स्टडी नहीं दिखाई दे रही। वो वानरास्त्र लेकर के आ गए, नंदी अस्त्र लेकर के आ गए, ऐसे कोई अस्त्र तो हमने आज तक सुने नहीं है, देखे नहीं है। <laughs> अब इतने सारे सैकड़ों अस्त्रों के नाम, शस्त्रों के नाम शास्त्रों में है, उन सबको छोड़कर आपको अलग से वानरास्त्र और नंदी अस्त्र की क्या आवश्यकता थी वो पता नहीं। ऊपर से बातें तो बड़ी बड़ी सनातन संस्कृति की और कल्चर की कर रहे हैं। इवन अमेरिकन ऑडियंस के लिए भी उन्होंने जो प्रोमो रिलीज़ किया है, उसमें रणबीर कपूर का कैरेक्टर बड़ी बड़ी एंशियंट इंडिया और प्राचीन भारत की बातें कर रहा है। और पूरे ट्रेलर में अगर हम देखें तो जो रणबीर कपूर का कैरेक्टर है वो लड़की के पीछे भाग रहा है इधर उधर, वो सड़क छाप ऐसे जो होते हैं ना लफंडर टाइप, वो ऐसा वो लड़की के पीछे इधर उधर भाग रहा है पूरे ट्रेलर में। अगर आपको सच में कुछ कल्चर के बारे में दिखाना होता तो भाई उसके अंदर ये पावर्स आई कैसे? मतलब वो अगर आ, उन सारे अस्त्रों की शक्ति उसे प्राप्त करनी है तो भाई उसमें कुछ तपस्या करते हुए दिखाया जाता, या कुछ वो अपने जीवन को कहीं पर संयमित कर रहा है, एकाग्र कर रहा है। और ये कोई बहुत आउटडेटेड कंसेप्ट नहीं है। जापानीज एनिमे में आप आज भी देखेंगे ना, कई सारे एनिमेज में, ड्रैगन बॉल से लेकर के आप डीमन स्लेयर कोई भी एनिमेज ले लीजिए, उनके लीड कैरेक्टर अभी जो मुख्य पात्र होते हैं उन एनिमेज के, वो अभी भी अपने आप को सेल्फ कंट्रोल, बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग करना, कई कई दिनों तक ट्रेन करना अपने आप को, शरीर पर कैसे नियंत्रण रखना है, अपनी इच्छाओं से कैसे दूर होना है, खाने पर कैसे कंट्रोल करना है, श्वासोच्छ्वास पर कैसे कंट्रोल करना है, ये बातें आज भी जापानीज एनिमे में वो लोग प्राउडली दिखाते हैं। अभी हाल ही में रिलीज़ हुई, मैं एनिमे की बात कर रहा हूँ, तो वो लोग अगर सेल्फ कंट्रोल को, इंद्रिय संयम को, तपस्या को, एकाग्रता को इतना महत्व देते हैं, और हमारे यहाँ पर हीरो क्या अस्त्रों की शक्ति प्राप्त करना और वो क्या सब कुछ प्रेम को सबसे बड़ी शक्ति दिखाएँगे, ऐसा ही मुझे लग रहा है, क्योंकि जिस रूमी के कैरेक्टर से इंस्पायर्ड ये बता रहे कहानी को, उसकी एक लाइन वो बड़ी कोट कर रहे हैं कि भाई लव आपके और हर एक चीज के बीच का कोई ब्रिज होता है, ऐसा कुछ वो लाइन उसकी वो कोट कर रहे हैं रूमी की। तो आपका मेन उद्देश्य तो वही लव ही है, फोकस ही है। अभी तक जितने गाने रिलीज़ हुए हैं, केसरिया हो, देवा देवा हो, जो भी है, वहाँ पर आपका मेन फोकस आपका हीरो लड़की के पीछे ही घूम रहा है। तो कल्चर की बातें तो मुझे तो बस ऊपर ऊपर की बातें दिख रही है, वो अपने उसी माइंडसेट से अभी भी बाहर नहीं आए हैं, बस कुछ थोड़े बहुत इधर उधर ब्रह्मास्त्र वगैरह से नाम उन्होंने दे दिए हैं। और अगर ये फ़िल्म ऑडियंस नकारती है या जैसा वो रिस्पॉन्स चाहते नहीं मिलता, तब तो bollywood को पूरा रुक कर जितने भी प्रोडक्शन हाउस है या जो भी इनके बड़े बड़े उन्होंने संगठन बना कर रखे हैं, प्रोड्यूसर्स गिल्ड हो, डायरेक्टर्स एसोसिएशन हो वगैरह, इन लोगों को आज साथ में बैठकर सोचने की आवश्यकता है, ढंग से शांति से बैठकर जितने भी उनके प्रोजेक्ट्स अभी पाइपलाइन में है, काम चालू है, उनको रोक कर कुछ ना कुछ उन्हें शांति से बैठकर सोचने की आवश्यकता है। अभी भी वो अपने उस माइंडसेट से बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वो लोग अपने आप को गलत मान ही नहीं रहे।
आप अभी लेटेस्ट के भी इन एक्टर्स के इंटरव्यूज वगैरह आप, आप देखेंगे ना, तो वो अभी भी अपने आप को सही मान रहे हैं और सारा दोष ऑडियंस पर मढ़ रहे हैं कि भाई ऑडियंस गलत है, ये तो सारे के सारे मैन्युफैक्चर्ड ट्रोल्स है, इनको अकल नहीं है, हम बहुत बुद्धिमान हैं। तो पता नहीं ब्रह्मास्त्र का सेटबैक भी इनको सुधार पाएगा या नहीं सुधार पाएगा, इस पर भी मुझे तो संशय है।
क्या वजह क्या मानते हैं आप? मतलब इतने समय से फॉलो कर रहे हैं फ़िल्मों को भी, सीरियल्स को भी, ट्रेंड को भी, तौर तरीकों को भी कि कौन से विषयों को लेकर के कब बनाना शुरू करते हैं, कौन-कौन से चेहरों को लेकर के बनाना शुरू करते हैं, क्या सोच रहती है? कंटेंट में कहीं गड़बड़ी है, विषय वस्तु में गड़बड़ी है, घिसे-पिटे तौर तरीके हो गए हैं इनके, अभिनय में वही रिपीटिशन है, कुछ नयापन नहीं है।
देख
और जो ये जावेद अख्तर वगैरह, शाहरुख खान वगैरह के बयानों का ज़िक्र आप कर रहे हैं, अभी जावेद अख्तर ने कहा कि साहब अगर कंटेंट हो, कहानी में दम हो, तो ये ट्रोल्स वगैरह जो है ये नाकाम हो जाएँगे, फ़िल्में चलेंगी। शाहरुख खान ने अभी उनका एक वीडियो में देख रहा था, वो वायरल कर रहा है, जिसमें वो कह रहे हैं कि अ, अगर फ़िल्म फ्लॉप हो जाती है तो बायकॉट का कॉल करने वाले अपने कॉलर खड़े कर सकते हैं और जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं वो ये कह कर के फेस सेविंग कर सकते हैं कि भाई फ़िल्म तो अच्छी बनाई थी, ये बायकॉट की कॉल की वजह से नहीं चल पाई। तो हवा चलती है तो झाड़ियाँ थोड़ी बहुत हिलती हैं। ये जो तरीका है इनका चीज़ों को जस्टिफाइड करने का या फेस सेविंग का, एक तो इससे कितना सहमत हैं और बड़ी वजह क्या मानते हैं फ़िल्मों के पिटने की?
देखिए, सबसे पहली बात तो अगर कंटेंट अच्छा हो तो चलेगी, ऐसा ये जो बोला जा रहा है ना, तो भाई कम से कम पहले दिन तो ऑडियंस ये चेक करने के लिए तो थिएटर जाएगी ना कि कंटेंट कैसा है, चलो थिएटर में जाकर चेक करते हैं। आमिर खान इतना बड़ा चेहरा है, इतना कहाँ कहाँ नहीं प्रमोट किया आमिर खान ने लाल सिंह चड्ढा को, कितने छोटे से छोटे टिकटॉकर से लेकर के बड़े बड़े रियलिटी शोज और पता नहीं कहाँ कहाँ सब जगह पर आमिर खान गए। तो भाई पहले दिन तो कम से कम ऑडियंस, कम से कम जो ठग्स ऑफ हिंदुस्तान भी अगर 50 करोड़ पहले दिन कमाती है तो आपकी ये फिल्म कम से कम 20-25 करोड़ तो कमाती ना। चलो बॉयकॉट ट्रेंड से थोड़ा बहुत नुकसान हुआ, कंटेंट अच्छा हो तो लोग देखेंगे ऐसा जो कहा जा रहा है, तो भाई कंटेंट अच्छा हो ये चेक कैसे करेगी ऑडियंस? उसके लिए तो कम से कम पहले दिन तो थिएटर जाना चाहिए था ना।
सही।
इस पहले दिन भी अगर आपकी ऑडियंस थिएटर नहीं आ रही है, आप दस ग्यारह करोड़ पर आ गए हैं, कहाँ पचास करोड़ कमाती थी और यहाँ नीचे आ गए हैं, तो ये तो मानना पड़ेगा ना कि यार लोग नाराज है, ये एक्सेप्ट करना होगा इंडस्ट्री को। जब तक वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे तब तक वो बदलेंगे नहीं, क्योंकि वो कहते हैं ना सोए हुए व्यक्ति को जगाया जा सकता है पर जो सोने का नाटक कर रहा है उसको नहीं जगाया जा सकता। इंडस्ट्री अच्छी तरीके से जानती है कि लोग किन बातों को लेकर इनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कहां पर ये गलत है, क्योंकि ये जो ऐसे कैरेक्टर्स लिखते हैं, जैसे कि जब कि हमारे कल्चर को या रीति रिवाजों को, परंपराओं को उनका मजाक उड़ाना होता है, उनको क्रिटिसाइज करना होता है या उनको निगेटिव शेड में दिखाना होता है, तब उनका बड़ा दिमाग चलता है कि कैसे बराबर ऐसे कैरेक्टर्स लिखे या उनके शरीर पर कैसे कैसे सिंबल्स दिखाए जाए, कैसे उनको निगेटिव दिखाया जाए, उनके मुंह से क्या डायलॉग्स बुलवाए जाए, उनको किस उसका क्या नाम रखा जाए, ये सब उस समय तो दिमाग बराबर चलता है। जब आज जनता क्रिटिसाइज करे तो इनको समझ में नहीं आ रहा कि क्या कहाँ हम गलत है। ये सब समझ रहे हैं, ऐसा नहीं कि समझ नहीं रहे, क्योंकि आज तक इन्होंने दशकों से जो प्रोपेगेंडा फिल्में बनाते आ रहे हैं, इवन आतंकवादियों को जस्टिफाई करने वाला कंटेंट ये बनाते आए हैं, नक्सलियों को क्रांतिकारी दिखाने वाला कंटेंट बनाते आए हैं, तो वो बनाते समय दिमाग चलता है, पर लोग क्रिटिसाइज करेंगे तो समझ में नहीं आ रहा। ऐसा नहीं है, ये सब समझते हैं, पर इनको एक्सेप्ट नहीं करना है और अपने आप को बदलना नहीं है, क्योंकि ये नहीं चाहते कि ये बदले। उनकी मानसिकता भी वही है और उस मानसिकता से वो, क्योंकि उन्हें वो अंदर से खुद को गलत मानते ही नहीं है। व्यक्ति गलती को तब सुधारता है जब वो अपनी गलती को एक्सेप्ट करे। पर अगर हम अपने आप को गलत ही नहीं माने और हमें लगा हमें लग रहा हो कि भाई हम तो बस सही ही कर रहे हैं और हमें तो जो भी बहुसंख्यक हिंदू है उनको बस हमें निगेटिव ही दिखाना है, उनके कल्चर को, उनकी परंपराओं को निगेटिव ही दिखाना है, तो बदलाव की कोई आशंका ही नहीं।
राइट।
और इसमें एक सबसे बड़ा कारण ये भी है, ये बदल नहीं रहे इसके पीछे, कि <clears throat> बचपन से ही ना एक वो आ, वो एक तो अपने रूट से जुड़े हुए नहीं। आजकल ज्यादातर जो फिल्म मेकर्स आए हुए हैं इंडस्ट्री में, जो नई जनरेशन इंडस्ट्री में आई हुई है, वो बड़े बड़े ज्यादातर स्टार किड्स है या बड़े बड़े फिल्म मेकर्स के बेटे बेटियां वगैरह है, तो उन्होंने वो जमीन से वो कभी जुड़े ही नहीं है। आम लोगों की समस्या क्या है, आम लोग कैसे बोलते हैं, चलते हैं, गांव कैसे होते हैं भारत के, ये सब उन्हें पता ही नहीं है। अपने एयर कंडीशन कमरों से ज्यादा बाहर निकले नहीं होते। कमरे से बाहर निकलेंगे तो जिम तक जाएंगे, जिम से निकलकर डांस क्लास जाएंगे, वहां से घर पर आकर, आकर प्रोटीन शेक पियेंगे और फिर सोशल मीडिया पर छाती कूटेंगे पेट्रियार्की के नाम से, समाज के नाम से, सिस्टम के नाम से, रीति रिवाजों के नाम से। इससे बाहर उनकी लाइफ कभी रही ही नहीं है। और वही मानसिकता फिर वो फिल्मों में भी डालेंगे कि भाई हमें तो छाती कूटनी है, समाज के नाम से, पेरेंट्स के नाम से, बुजुर्गों के नाम से, पारिवारिक मूल्यों के नाम से, समाज का होता है हमें जज करने वाला। फिर ये बस ये वो छाती कूटने वाली जो मानसिकता है वही उनकी फिल्मों में भी हमें दिखाई देती है। और दूसरा, ये जो एक वोक माइंडसेट हम जिसको कहते हैं ना, वो हमेशा से ही एक मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू जो होता है वो उसके अगेंस्ट होते हैं। और ये बात वो वेस्ट से सीखे हैं, पश्चिम से सीखे हैं। वहां पर अगर आप देखेंगे वहां के जो लिबरल्स है, लेफ्टिस्ट है या डेमोक्रेट्स है, वो एक व्हाइट सुप्रीमेसी या जो मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू है उसके विरुद्ध होते हैं। और हमारे यहाँ के लिबरल्स एग्जैक्टली उनको ही कॉपी करते हैं। पर कॉपी करते समय वो ये भूल जाते हैं कि भाई भारत का इतिहास अलग रहा है, हमने कभी किसी दूसरे देश पर आक्रमण नहीं किया, हमारे कल्चर ने कभी दूसरे को किसी को कन्वर्ट करने का प्रयास नहीं किया। अगर वेस्ट के लिबरल्स, वहां के लेफ्टिस्ट या वहां के लोग अपने कल्चर को क्रिटिसाइज कर रहे हैं या जो भी वो वहां के मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू के अगेंस्ट है, तो उसके वहां रीजन हो सकते हैं।
पर आप ब्लाइंडली उनका कंसेप्ट यहाँ नहीं लागू कर सकते। हमारे देश ने कभी दूसरे देश पर आक्रमण नहीं किया, ना ही किसी को कन्वर्ट करने का प्रयास किया है। तो आप बिल्कुल ब्लाइंड होकर हमें तो बस मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू के अगेंस्ट ही रहना है और एक माइनॉरिटी के हक की बात करना, इनके हमेशा वो बचपन से सीखे होते हैं कि हमें माइनॉरिटी के हक की बात करनी है, पर उसमें वो फिर कुछ ऐसी सिलेक्टिव बातें बस सामने निका, निकाल कर लेकर के आएंगे। दूसरी तरफ सैकड़ों हत्याएं हो जाए, कुछ भी कितनी भी घटनाएं सामने आ जाए, उस पर वो रिएक्ट तक नहीं करते। ये ये सबसे मेन प्रॉब्लम है उनके माइंडसेट का, वो उस वोक माइंडसेट का। और उस कारण से उनकी फिल्मों में भी वो माइंडसेट हमें दिखाई देता है कि हर बार जो देश की कल्चर है, भारत का, भारत की जो संस्कृति है, वो इसको बस इसलिए टारगेट करती है कि ये मेजोरिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू है और उनको हम पॉजिटिव नहीं दिखा सकते। ये वो माइंडसेट उनका बना हुआ है और वो अपने आप को गलत नहीं मानते हैं। अभी भी जब आप हम उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना, तो वो अंदर यही सोचते हैं कि भाई ये तो फासिस्ट लोग है, ये तो राष्ट्रवादी लोग हाइपर टॉक्सिक नेशनलिस्ट होते हैं, ये तो जिंगोइज्म को सपोर्ट करते हैं और ये लोग हमें क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो हम कुछ सही कर रहे हैं। वो अभी भी अपने आप को जस्टिफाई करते हैं अंदर से।
दो चीज़ें मुझे याद आ रही हैं। एक तो अभी रामू का एक इंटरव्यू मैं देख रहा था, पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने विवेक रंजन अग्निहोत्री को फिल्म इंडस्ट्री का एक अज्ञात निर्देशक बताते हुए द कश्मीर फाइल्स का जिक्र किया और उसको बहुत स्लो फिल्म बताते हुए ये कहा कि साहब ये फिल्म भी 250 करोड़ का मतलब डोमेस्टिकली बिजनेस कर गई। दूसरा बयान अनुराग कश्यप का, उन्होंने कहा कि आर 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 अगर ऑस्कर के लिए चली जाएगी तो संभव है अकादमी पुरस्कार के लिए चयन हो जाए। मुझे नहीं पता कि भारत किस फिल्म को भेज रहा है, कश्मीर फाइल्स को नहीं जाना चाहिए। ये जो आप माइंडसेट की बात कर रहे थे अभी, इन दो बयानों से ये माइंडसेट का अंदाजा हो जाता है।
देखिए,
क्यों नहीं क्यों नहीं नब्बे के दशक से अब तक किसी भी फिल्मकार ने उस सच को दिखाने का साहस किया जो विवेक रंजन अग्निहोत्री ने साहस जुटाया?
देखिए, रामगोपाल वर्मा को तो मैं मतलब उतना भी सीरियसली लेना भी नहीं चाहूंगा। ठीक है, पहले उन्होंने बहुत अच्छी फिल्में बनाई है, पर अभी हाल ही में पता नहीं वो अपने पूरे ट्रैक से उतर चुके और वो क्या बना रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, वो उसका सीरियसली लेने की आवश्यकता भी नहीं है। अनुराग कश्यप की जहां तक बात हो तो वो अब अंदर से इतना ज्यादा क्या कहूँ मैं फ्रस्ट्रेटेड है या वो सोचने समझने की क्षमता ही खो बैठे हैं या क्या कारण है पता नहीं, पर वो फिल्म मेकर से ज्यादा मुझे वो तो ज्यादा प्रोपेगेंडिस्ट लगते हैं, जो अपना प्रोपेगेंडा वो अपने रियल लाइफ में भी और रील में भी वो कंटेंट के माध्यम से भी वही वो दिखाने का प्रयास भी करते हैं।
पर मैंने जो कहा कि जो लोग एक वोक माइंडसेट से होते हैं ना, बहुत सारे युवा ऐसे होते हैं, बहुत सारी जो नई जनरेशन फ़िल्म इंडस्ट्री में आई हुई है, वो कुछ भटक गए होते हैं कुछ लोग कि भाई चलो कुछ गलत लोगों की संगति में आकर उनका एक माइंडसेट चेंज हो गया या अपने कल्चर के बारे में उन्हें पता नहीं है, इस कारण से वो ऐसा कर रहे हैं। तो वो एक अलग होते हैं, पर अनुराग कश्यप को मैं एक अलग कैटेगरी कैटेगरी का मानता हूँ। वो भटके हुए नहीं है या वो कुछ गलत माइंडसेट के कारण या कुछ गलत फहमी के, कुछ भ्रांति के कारण वो ऐसा बोल रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। उनको तो मैं पूरा सोच समझ कर वो जो भी बोलते हैं वो मुझे तो ऐसा लगता है कि वो कश्मीर फाइल्स के अगेंस्ट वो जब बोल रहे हैं तो वो प्रॉपर समझते हैं कि जो विचारधारा क्या है राइट विंग की, लेफ्ट विंग की, या वो पूरा वो बातें सोच समझ कर ही वो बोल रहे हैं और उनको जगाना मेरे अनुसार तो पॉसिबल नहीं है और ना ही उनके माइंडसेट में परिवर्तन भी पॉसिबल है।
जी जी।
वो एक एक्सट्रीम टॉक्सिक वोकिज्म या एक बहुत ही हार्डकोर मार्क्सिस्ट विचारधारा का जिसको हम कह सकते हैं ना, वो माइंडसेट मैं उनका कहूंगा। वो कोई भटक भटकने के कारण या भ्रांति के कारण ऐसे बयान नहीं दे रहे हैं मेरे अनुसार तो।
और प्रतीक जी, अगर हम बात करें इसकी जो अलग-अलग कारण गिनाए जाते हैं कि लोगों का ये गुस्सा इतना चरम पर क्यों पहुंचा, क्योंकि नाराजगी तो पहले भी रहती थी, बाइकॉट तो पहले भी हुए हैं, ये कॉल तो कोई नई नहीं है, लेकिन इधर जैसे एक एडामेंट का भाव आ गया है कि नहीं, अब अपना पैसा नहीं फूंकना है इन लोगों पर।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो कौन सा वो पॉइंट था जिससे ये चीजें आई? बहुत सारे लोग कहते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत की संदिग्ध मौत के बाद जिस तरीके से bollywood ने आपराधिक चुप्पी साधी, या सीएए को लेकर के जिस तरह की बयानबाजी हुई, या एनआरसी को लेकर के स्वरा भास्कर ने एक टेलीविज़न चैनल पर जिस तरह के कुतर्क देने की कोशिश की, रंगे हाथों पकड़ी गई, जब एंकर ने पूछ लिया कि आपके पास एनआरसी का ड्राफ्ट है क्या, तो ये जो एक फिल्म इंडस्ट्री का भी एक गैंग है जो तमाम तरह के दुष्प्रचारों में लिप्त हो जाता है, या कोई दूसरे मसले हैं, अवार्ड वापसी वाला मामला था, कौन से मामले हैं जिनको लेकर के इतना तीव्र रिएक्शन हमें देखने को अब मिल रहा है?
देखिए, इसमें कोई एक रीजन नहीं है, बहुत सारी बातें एक साथ पिछले 6-7 वर्षों में हुई है, उसका ये एक अभी परिणाम हम ही अभी देख रहे हैं। पर सबसे बड़ा जो चेंज, सबसे बड़ा रीजन जो मैं इसमें कहूंगा वो था सोशल मीडिया। पहले तो सोशल मीडिया भी एक प्रकार से कुछ एडिट लोगों की जगह बनकर रह गई थी, क्योंकि भाई एक एक जीबी के 250 से 300 रुपए देने पड़ते थे, ज्यादा दूर की बात नहीं है, साढ़े चार पांच वर्ष पहले की बात है, एक एक जीबी के 250 से 300 रुपए देने पड़ते थे। तो जो सामान्य जनता है वो सोशल मीडिया पर नहीं थी। पर जियो के आने के बाद में आज हम देख रहे हैं लगभग जिस प्रकार के रेट है वो एक फ्री ही कह सकते हैं नेट को हम, आज लोग एक एक दिन में दो दो तीन तीन जीबी ऐसे ही खत्म कर देते हैं। तो जो सामान्य जनता इंटरनेट के साथ में जुड़ी है ना, ये सबसे बड़ा एक रिवोल्यूशन मैं कहूँगा, सबसे बड़ा कारण यही है इन लोगों के एक्सपोज होने के पीछे का, क्योंकि लोग पहले भी समझते थे, ऐसा नहीं कि लोग पहले समझते नहीं थे, पर उनके पास में प्लेटफॉर्म नहीं था कि जहां पर वो व्यक्त हो सके, अपनी बात को सामने रख सके। मीडिया की भी अगर हम बात करें तो एक बहुत ही पूरा लेफ्ट का ही कंट्रोल पहले था, अभी आजकल थोड़ा सा हम देख रहे हैं मीडिया में कुछ राष्ट्रवादी आवाजें भी हम थोड़ी बहुत देख रहे हैं, पर पांच छह वर्ष पहले तक आप देख लीजिए मीडिया पर भी पूरा एक लेफ्ट विचारधारा का ही कंट्रोल हमें देखने को मिलता था। तो मीडिया में भी कोई व्यक्त नहीं हो पाता था, सोशल मीडिया पर भी ज्यादा सामान्य जनता थी नहीं। तो ये जो पिछले चार पांच वर्षों में जो एक रिवोल्यूशन सोशल मीडिया के माध्यम से आया है, ये सबसे बड़ा रीजन रहा है और इस कारण से ये लोग पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुके हैं। अ, पहले बात ये थी कि अब, अब एक प्रकार से ये लोग पूरा, अ, अ, क्या करें, अपने आप को पूरा इन्होंने एक्सपोज कर दिया है bollywood वालों ने। ये कहूंगा कि पहले कई सारी बातें दबी हुई थी, जब तक सोशल मीडिया पर लोग नहीं थे तो बहुत सारी बातें इनकी दबी हुई थी। और अभी जब एक प्रकार से गटर का ढक्कन खुलने के बाद, जैसे ढक्कन अगर लगा हुआ हो तो लोग ऊपर वहां से आते जाते रहते हैं, पर अगर ढक्कन खुल जाए गटर का तो वहां से लोग ज-, नहीं जाना पसंद करते, वो साइड काट लेते हैं, दूसरे कहीं से चले जाते हैं।
जी, जी।
उस प्रकार से bollywood का ना ये सोशल मीडिया के कारण ये ढक्कन खुल गया है और लोग अभी नहीं पसंद कर रहे इनके आसपास भी रहना। इसमें ब-, जैसा कि आपने वो, अ, सीए विरोध की बात कही, उस समय भी हमने देखा देश में क्या हो रहा था, पूरे देश को जलाया जा रहा था सीए विरोध के नाम पर। वो कोई छोटा मोटा नहीं था, वो बहुत अंदर से देश को अराजकता की स्थिति में लाने का प्रयास किया गया था, एक पूरा अनार्की की स्थिति लानी गई थी।
बिल्कुल।
और उस समय देश के करोड़ों लोगों ने देखा कि भाई जिन्हें हम सेलिब्रिटी कहते हैं, स्टार्स कहते हैं, वो लोग क्या कर रहे हैं। स्वरा भास्कर वगैरह छोड़ दीजिए, उसको तो कोई सीरियसली लेता भी नहीं है। बहुत सारे दूसरे बड़े-बड़े चेहरे, वो लोग उन लोगों के साथ में खड़े थे जो देश को जला रहे थे। आप याद करिए दिल्ली पुलिस ने वो जो कुछ सो कॉल्ड स्टूडेंट्स पर जब कार्रवाई की थी, अ, उसके बाद आप देख लीजिए इंडस्ट्री में से शायद ही कोई इक्का दुक्का लोगों को आप छोड़ दीजिए, बाकी सबने, सबने उन तथाकथित उग्रवादी तथाकथित स्टूडेंट्स के सपोर्ट में ट्वीट किए थे। उसमें फिर आयुष्मान खुराना भी है, अ, विकी कौशल हो या राजकुमार राव हो या मनोज वाजपेयी हो या बाकी जावेद अख्तर वगैरह, वो तो होते ही है। तो ये सारे के सारे उस समय दिल्ली पुलिस को टारगेट करने के आ गए और उस, उन सो कॉल्ड स्टूडेंट्स के सपोर्ट में खड़े हो गए। तो देश की जनता देख रही थी कि भाई ये हो क्या रहा है, मतलब आज एक इतनी भयानक परिस्थिति देश में, देश को अराजकता की स्थिति में झोंकने का प्रयास किया जा रहा है और ये लोग किसके सपोर्ट में खड़े हैं। उसके बाद में फिर वो एक एक्ट्रेस का जेएनयू में जाकर खड़े हो जाना, या फिर वो बार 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 पिछले छह सात वर्षों में वो जो सिलेक्टिव आउटरीच हम देख रहे हैं ना, किसी एक घटना को लेकर देश को इंटॉलरेंट बोल देना, दूसरी सैकड़ों घटनाओं पर आप चुप रह रहे हैं, या फिर आ, कुछ कहीं पर सीट के ऊपर से झगड़ा हो जाए तो उसको बीफ के साथ में जोड़ देना, दूसरे दिन ये नॉट इन माय नेम के झंडे लेकर के वो बैनर लेकर के सड़कों पर खड़े हैं, शबाना आजमी वो पता नहीं वो बहुत सारे लोग ऐसे नॉट इन माय नेम के बैनर लेकर सड़कों पर खड़े हो जाते थे।
और फिर जय श्री राम कैसे वॉर क्राई बन गया है, उनचास उनचास लोग वो बड़े बड़े फिल्म मेकर और डायरेक्टर वो खत खत लिख रहे हैं मोदी जी को कि जय श्री राम वॉर क्राई बन गया है। तो ये कोई एक दो बात नहीं है, अवार्ड वापसी गैंग हो, बहुत सारी बातें इन लोगों ने खुद को एक्सपोज कर लिया है पिछले छह सात वर्षों में और पूरी तरीके से एक्सपोज कर लिया है। पहले ये लोग करते थे, यही पहले भी इनकी विचारधारा वही थी, पर वो छुपे हुए थे, वो खुले हुए नहीं थे, उनकी उनकी मानसिकता लोगों के सामने वो एक्सपोज नहीं हुई थी। पर सोशल मीडिया के कारण और देश में जब सत्ता परिवर्तन हुआ और इन्होंने देखा कि यार अब कुछ आ, आ, कुछ ठीक नहीं है और हमें लोगों को उकसाना होगा, ये उस मानसिकता से जब उन्होंने लोगों को भड़काना उकसाना शुरू किया ना, और लोग तो मतलब <laughs> काफी आ, लोग भी अभी इतने आसानी से उनकी बातों में आने वाले तो थे नहीं, सोशल मीडिया के कारण वो खुद ही एक्सपोज हो गए। बाकी रीजन गिनाने जाए तो और भी बहुत सारी बातें हैं। इनकी लाइफस्टाइल को ले लीजिए या फिर इनके फेक वो बहुत ही घटिया सी अंग्रेजी एक्सेंट में जो घटिया सी अंग्रेजी बोलते हैं, भाई लोग नहीं कनेक्ट हो सकते उनके साथ में। ये अपने जो कुछ भी जो विचित्र कपड़ों में फोटोज वगैरह अपलोड करते हैं, आ, कभी अपने कल्चर से पूरी तरीके से टूट चुके हैं और ऊपर से कहीं पर भी इंटरव्यू में जाएंगे या कॉफी विद करण को देख लीजिए, बहुत ही गंदी से एक्सेंट में वो अंग्रेजी बात करते हैं। एक सामान्य भारतीय उसके साथ नहीं हो सकता कनेक्ट, और उनके वो बैठने में, बोलने में, एक्सप्रेशंस में पूरा एक घमंड, एरोगेंस हमें देखने को मिलता है। वो जो स्पॉइल्ड ब्रैट बोलते हैं ना, बड़े बाप की बिगड़ी हुई औलाद वगैरह, वही वही आचरण इनका ज्यादातर देखने को मिल रहा है। ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है, इस इनके वोक कंटेंट का एक बहुत बड़ा रीजन है। बहुत सारी बातें हैं अगर हम गिनने के लिए बैठ जाए तो।
और प्रतीक जी, ये शबाना आजमी के आंसू निकल आते हैं बिल्किस बानो को याद करके, लेकिन कश्मीर में टारगेटेड हिंसा होती है तो चुप्पी। अगर उदयपुर में कन्हैया लाल की गर्दन रेती जाती है तो चुप्पी, अमरावती में उमेश कोल्हे मारे जाते हैं तो चुप्पी, अभी अंकिता की जिस तरीके से हत्या की गई तो एकदम खामोशी, कोई एक सेंटेंस नहीं। और इसलिए मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बहुत सख्त जो है बयान भी दिया है, रिएक्ट भी किया है कि चाहे जावेद अख्तर हो, शबाना आजमी हो, नसीरुद्दीन शाह हो, ये सब टुकड़े टुकड़े गैंग के स्लीपर सेल बन गए हैं। अगर कोई अभियुक्त मुस्लिम है तो ये चुप्पी साध जाएंगे, अगर किसी मुस्लिम पर कुछ हो गया है तो ये छातियां पीटेंगे। क्या ये भी बड़ी वजह है इनके एक्सपोज हो जाने की और लोगों के इस कदर जो है गुस्सा होने की?
बिल्कुल, मैंने कहा ना सिलेक्टिव आउटरीच जो मैंने बताया वो सिलेक्टिव आउटरीच यही है, वो हर घटना में हर जगह पर हमें देखने को मिलता है। अभी आप पिछले चार पांच वर्षों में देखेंगे तो ध्रुव त्यागी हो, अंकित सक्सेना हो, डॉक्टर नारंग हो, भरत यादव हो, चंदन गुप्ता हो, रामालिंगम जी हो, या अभी कन्हैया लाल जी, उमेश कोल्हे जी, कमलेश तिवारी, बहुत सारी लिस्ट इतनी लंबी है कि वो गिनने बैठ जाएंगे तो मतलब घंटा भी कम पड़ जाएगा। इस पर वो पूरा शांत रहे।
कहीं पर एक किसी ने एक ट्वीट तक नहीं किया, किसी अपने आप को बहुत राष्ट्रवादी कहने वालों ने तक, वो जो एक्टर अपने आप को या फ़िल्म कहते हैं, उन्होंने तक इस पर कभी कोई बात नहीं की। तो ये सिलेक्टिव आउटरीच सबसे बड़ी बात है। और चलो शबाना आजमी, जावेद अख्तर ये तो खुलकर अपनी बात रखते हुए एक अलग बात है, पर दूसरे भी आप इंडस्ट्री के बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस देख लीजिए, वो किन फ़िल्मों को फंड करते हैं देखिए, किन फ़िल्म मेकर्स को फंड करते हैं, ये सारे के सारे उन्हीं वामपंथी फ़िल्म मेकर्स को, लेफ्टिस्ट के, लेफ़्ट की विचारधारा के फ़िल्म मेकर्स को ये फंडिंग करते हैं, उनकी कहानियों को सामने लाते हैं। और उन कहानियों में भी हमें यही देखने को मिलता है, भारत कैसे इस्लामोफोबिक है, भारत कैसे इंटॉलरेंट है, कश्मीर में आर्मी ही अत्याचार कर रही है, पत्थरबाजों को जस्टिफाई करेंगे, आतंकवादियों को जस्टिफाई करेंगे, नक्सलियों को क्रांतिकारी दिखाएँगे। यही मानसिकता की विचारधारा के फ़िल्म मेकर्स को ये सारे बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस फंड कर रहे हैं, उनकी कहानियों को फंड कर रहे हैं। तो ये एक दो एक्टर्स की बात नहीं है, ये पूरी इंडस्ट्री अंदर से इतनी करप्ट हो चुकी है इनका माइंड कि ये पता नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि ये सुधरने के स्थिति में भी है।
और क्या लगता है इसका अंजाम क्या होगा जो इस समय बॉयकॉट का मुहिम चल रहा है? ये सुधर जाएँगे या आउट हो जाएँगे?
मुझे एक एक ही तरीका है इनके सुधरने का कि जो कुछ दो चार बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस की मोनोपोली है ना, उसको खत्म करना होगा। किसी भी इंडस्ट्री में जब मोनोपोली बन जाती है कुछ लोगों की, तो फिर वही तय करते हैं इंडस्ट्री की दिशा क्या होगी, दशा क्या होगी। तो जब तक वो एक सामान्य लोगों के लिए ये एक्सेसिबल नहीं होगी इंडस्ट्री, जो अलग प्रकार की विचारधारा रखते हैं उनको भी यहाँ जगह जब तक नहीं दी जाएगी, उनकी कहानियों को जगह जब तक नहीं दी जाएगी, तब तक तो ये पॉसिबल नहीं है और वो इतना आसान नहीं होगा। ये लोग अभी जो लोग इनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं उनको ही टारगेट कर रहे हैं, उनको ही गालियां दे रहे हैं। अलग अलग सोशल मीडिया पर वो ट्रेंड अभी चला रहे हैं, जो लोग bollywood की आलोचना कर रहे हैं उनको माँ बहन की गालियां दी जा रही है ट्रेंड चला चला कर। ऐसे तो इनमें बदलाव नहीं आएगा ना, ये तो उल्टा अभी भी वो बदलने की स्थिति में नहीं दिख रहे, उल्टा जो उनकी ऑडियंस है, जो उनके दर्शक है, ये उनको ही टारगेट कर रहे हैं। दुनिया में ऐसी कोई इंडस्ट्री नहीं है जो अपने ही कस्टमर्स को ऐसे गालियां देती हो। मैंने कई बार उदाहरण दिया है कि भाई कहीं कोई कोई टेलीकॉम कंपनी हो या कोई फ़ूड डिलीवरी करने वाली कंपनी हो, कोई एक उनका ग्राहक सोशल मीडिया पर उनको टैग करके कंप्लेंट करता है ना, तो उनकी पूरी सोशल मीडिया टीम लग जाती है काम में कि भाई इसके प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए। पर यहाँ पर इस इंडस्ट्री को भाई एक दो नहीं करोड़ों लोग यहाँ पर इनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आलोचना कर रहे हैं, कोई बैठकर सोचने के लिए तैयार नहीं है। उल्टा ये आकर धमकियाँ दे रहे कि सबको सबक सिखाना पड़ेगा, तुमको देखना है तो देखो नहीं तो मत देखो। तो ये अभी भी एरोगेंस दिखा रहे हैं। तो अभी ये झूठ मूठ में फिर किसी के जाकर पाव पड़ लिए, ये हो गया, इससे <laughs> मुझे नहीं लगता कि कुछ चेंज आएगा और बदलने की स्थिति में अभी तो वो नहीं दिख रहे, और बदलाव भी होगा तो उसमें काफी लंबा समय जाएगा अभी आने वाले समय में भी।
Pratik Borade जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए और इतना समय निकालने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much.
धन्यवाद, धन्यवाद सर, धन्यवाद।
नमस्कार।